नमस्कार श्रोतों, आप सभी को राष्ट्रीय मुख्य विद्यालय शिक्षा संस्थान में स्वागत है। आज हम ये टॉपिक पे आएंगे स्तनपान। ये जो है जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम के अंतर्गत भाग टू के तीसरी अध्याय का है। आज जो हम टॉपिक पे डिस्कस करने जा रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है एंड Community Health वर्कर होने के नाते आप लोगों की भूमिका इस अध्याय पे काफ़ी है। तो आइए आज हम इसके ऊपर चर्चा करें। मैं आपके साथ हूँ डॉक्टर स्नेहलता दोरनाला, प्रोफेसर वैद्य यज्ञदत्त शर्मा आयुर्वेद महाविद्यालय खुर्जा में कार्यरत हूँ। आप जानते हैं कि जन स्वास्थ्य पाठ्यक्रम के जो सेकंड बुक है वो मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य के बारे में जानकारी है। आपने पहले वीडियोस में देखा है कि गर्भावस्था और गर्भावस्था में महिला की देखरेख और प्रसूति अवस्था, सूतिका अवस्था, नवजात शिशु की देखरेख के बारे में आपने जाना है। आज हम स्तनपान के बारे में एलोबरेटिवली जानेंगे। स्तनपान माता का प्रसूति होने के बाद तुरंत ही या आधा घंटे के अंदर स्तन का पान करवानी चाहिए। अगर माँ का सिजेरियन सेक्शन या एल एस सी एस जिसे हम कहते हैं होता है तो माँ जब स्वस्थ हो जाती है उसके बाद यानी कि दो घंटे के अंदर हमें स्तनपान करवानी चाहिए। चलिए आइए देखते हैं इसमें डिटेल से। नवजात शिशु की पोषण, जैसे कि शिशु के जन्म के उपरांत उसके स्वास्थ्य की देखभाल संबंधित महत्वपूर्ण कार्य होता है, आप सभी इसे जानते हैं। रोगाणुरहित स्थितियों में माँ का दूध उपलब्ध होने के कारण शिशु के लिए यह सर्वोत्तम आहार है। स्तनपान कराने से शिशु को संपूर्ण स्वास्थ्य देने वाले सभी अनिवार्य पोषक तत्वों की प्राप्ति के साथ रोगों से लड़ने की प्रतिरक्षा भी, प्रतिरक्षा शक्ति भी मिलती है। स्तनपान करवाने का मुख्य उद्देश्य शिशुओं के लिए माँ के दूध के महत्व पर आप लोग प्रकाश डाल सकेंगे। माँ के प्रारंभिक दूध की महत्ता के संबंध में सक्षम होंगे। स्तनपान कराने की समुचित तकनीकों का वर्णन कर सकेंगे। स्तनपान की अवधि में उत्पन्न विविध समस्याओं तथा इन परिस्थितियों में किए जाने वाले आवश्यक उपचारों की जानकारी देने में आप लोग सक्षम हो सकेंगे।
प्रारंभिक दूध यानी इसे कोलेस्ट्रम भी कहते हैं। यह अत्यंत पौष्टिक, पीतवर्ण और थोड़ा चिपचिपा होता है। यह प्रारंभिक दूध माँ के स्तन्य से पहली बार उत्पन्न होती है। यह गाढ़ा भी होता है। ये पहले के प्रसव के पहले दिन से लेकर दो, तीन, चार दिन तक ये उपलब्ध है और इसको कदापि ना फेंके। और शिशु को जन्म के उपरांत आधे घंटे के भीतर ही कोलेस्ट्रम पिलाना चाहिए। अगर माँ का ऑपरेशन से होता है तो दो घंटे के बाद इस कोलेस्ट्रम को पिलाना चाहिए। यह कोलेस्ट्रम को कई लोग दूध ना मानकर इसे स्क्वीज़ कर कर निकाल के फेंक देते हैं। यह कदापि ना करें, क्योंकि इसके अंतर्गत कई तरह के तत्व हैं, जैसे कि पोषक तत्व और रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने वाले तत्व और वृद्धि एवं विकास को बढ़ाने के तत्व हैं। न्यूट्रिशनल फैक्टर जैसे इसमें प्रोटीन्स हैं, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, एनर्जी, यह सारे उपलब्ध हैं। इसके अलावा जो रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने वाले तत्वों में इम्यूनोग्लोबुलिन्स हैं भरपूर, जो immunoglobulin A, G, M, D, E, इसके अलावा लैक्टोफेरिन, आल्बुमिन्स, लाइसोसोम्स हैं। ये मात्रा में कम उत्पत्ति करते हैं, लेकिन इसके अंदर भरपूर ऐसे तत्व हैं जो शिशु के वृद्धि एवं विकास में दोहद करते हैं। इस स्तनपान के दौरान स्वास्थ्य कार्यकर्ता की क्या भूमिका है, आज हम अभी चर्चा करेंगे। आप लोग as a community health worker इस पर चर्चा करें कि स्तनपान के माध्यम से शिशु को प्रथम चार से छः माह के जीवन काल के लिए सभी अपेक्षित पोषक तत्व उपलब्ध हो जाते हैं। अन्यथा इसके अतिरिक्त कोई और तरल पदार्थ शिशु को नहीं देना चाहिए। प्रारंभिक दूध यानी कोलेस्ट्रम अपेक्षाकृत अधिक पौष्टिक तथा सुरक्षित होता है, क्योंकि आपने जाना है कि इसके अंदर कितने सारे तत्व हैं। इसके अलावा प्रथम चार माह तक विशिष्ट रूप से माँ का ही दूध देने का अर्थ यह है कि शिशु को अन्य कोई तरल पदार्थ जैसे शहद, गुट्टी, पशु के दूध, डिब्बे का दूध, पानी आदि ना दिए जाए।
कई बार रूरल एरियाज़ में यह देखने को मिलता है कि शिशु को स्तनपान कराने से पहले ही पानी या चाय के पानी या अन्य कोई तरल पदार्थ दिया जाता है बिना डॉक्टर के संपर्क से ही। ऐसे करने से शिशु को बड़ी बड़ी गंभीर बीमारियाँ हो सकते हैं, संक्रमित हो सकते हैं उन तरल पदार्थ के द्वारा। तो आप लोग ये जानिए कि कोई भी अन्य पदार्थ नहीं देना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ स्तनपान ही पहला करवाना चाहिए। माताओं को तथा पारंपरिक धारण रखने वाले जन समुदाय को कोलेस्ट्रम के महत्व की अपेक्षित शिक्षा दें और इस प्रकार नई पीढ़ी को सबल, स्वस्थ तथा संक्रमण रहित बनाएं। स्तनपान करवाने से क्या लाभ होते हैं ये हम अभी जानेंगे। स्तनपान से न कि शिशु को बल्कि माँ को भी कई लाभ हैं। शिशु का जन्म होने के बाद जो बार होती है ढाई किलो से लेके तीन किलो तक, ये सामान्यतः बार, और छः महीने में ये लगभग छः किलो का हो जाता है। ये सिर्फ ये जो बार जो बढ़ रही है ये केवल और केवल माँ के दूध के द्वारा ही होता है। माँ के दूध के अलावा हम कि अन, किसी अन्य तरल पदार्थ नहीं लेना चाहिए। और माँ के दूध में इतने सारे पोषक तत्व होने के कारण ये रोगों को लड़ने की शक्ति देते हैं। तो जित जितने भी लोग स्तनपान करते हैं, जो शिशु स्तनपान करते हैं वह कम से कम बीमार होता है, क्योंकि इनके अंदर ब्रेस्ट मिल्क के द्वारा आए हुए कई तरह के एंटीबॉडीज़ रोगों को लड़ने की क्षमता करते हैं। इसके अलावा वृद्धि और विकास में लाभदायक है और सिड्स यानी कि जो सडन डेथ सिंड्रोम होती है, सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम होती है, वह कम हो सकते हैं। और एलर्जिक रिएक्शंस जो शिशु में होते हैं, जैसे कि स्किन रिएक्शंस हैं या अस्थमा या इस तरह से रिएक्शंस भी स्तनपान से कम होते हैं। एंड इसके अलावा शिशु के आईक्यू, इंटेलेक्चुअल कोएफिशिएंट, ये बहुत अच्छा होता है और ये तेज होगा, आगे बढ़कर ये स्कूल परफॉर्मेंस भी आगे अच्छा होगा। यह सारे शिशु के लाभ हैं। माँ के लाभ जैसे कि माँ को अगर रेगुलर स्तनपान करवाएं तो माँ का जो प्रसव गर्भावस्था से पहले जो शरीर, शारीरिक आकृति थी, वह आकृति बनाया रखेगा। इसके अलावा स्तनपान करवाने से जो ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो सीक्रेट होता है, वो जो गर्भाशय को इन्वोल्यूट करने के लिए अपनी, अपना ही जो गर्भाशय का जो पूर्व रूप प्रदान करने में सहायक करेगा और योनि स्राव को भी कम करता है। इसके अलावा आजकल जो हमें देखने को मिलता है कि ब्रेस्ट कैंसर अधिक से अधिक हो रहा है, उसको भी स्तनपान करवाने से वो चेक करता है। और माँ का ये भी लाभ है कि शिशु जब भी रोता है भूख के लिए तो तुरंत ही अपनी दूध पिला सकते हैं। यानी कि अगर बॉटल के दूध दें तो पहले बॉटल को धोना होगा, बॉटल को हाइजीन रखना होगा, फिर दूध को गर्म करना है, फिर दूध को ऐसे तापमान पे ले आएँ कि वो शिशु पी सके। इस तरह से करने में वो देर हो सकती हैं। और यह दूध स्तनपान में जो शिशु को जितना तापमान में होना चाहिए उतनी ही तापमान में मिल जाएगी। तो यह सारे स्तनपान के लाभ हैं। इसके अलावा जो स्तनपान ना करवा के अगर बॉटल के दूध पिलाने का अगर शुरू करते हैं तो उससे कई खतरे हो सकते हैं। तो कुछ ही मुख्य खतरे क्या है वो हम देखते हैं। बॉटल के दूध पिलाने से पहली बात कि उन्हें कई तरह के रोग उत्पन्न होगा। बॉटल के दूध पिलाने से जो दूध में मिलाए जाने वाले पानी अगर संक्रमित हो तो उन पानी के दौरान शिशु को भी कई तरह की बीमारियाँ आ सकते हैं। मुख्यतः कहीं श्वास संबंधित रोगी या इंटेस्टाइनल संबंधित रोगी जैसे अतिसार, इस तरह से हो सकते हैं। इसके अलावा अब्डोमिनल कोलिक, जो पेट में दर्द उत्पन्न होगी, हर समय या हर रोज़ शाम को ये रो सकता है बॉटल की दूध से। जब श्वास संबंधित रोग अधिक होंगे तो यह रोग फैलकर कान तक पहुंच जाते हैं। तो बॉटल के दूध पिलाने से कान में भी इन्फेक्शन फैल सकती है। इसके अलावा माँ और शिशु के बीच का जो बॉन्डिंग है वो कम हो सकती है।
अगर बॉटल दूध पिलाते हैं तो बॉटल को दादी भी पिला सकती हैं या कोई और अन्य लोग जो घर में रहते हैं वो भी पिला सकते हैं। लेकिन स्तनपान करवाना हो तो वो केवल माँ ही कर सकती हैं, जिसके कारण वो हर समय शिशु के साथ अप टच टू टच फीलिंग में रह सकते हैं, जिसके कारण वो स्तन में स्तन्य की सीक्रेशन और बढ़ सकती हैं। बॉटल के दूध से इन्फेक्शन होने के कारण इस माल न्यूट्रिशन भी हो सकता है। आगे जाकर बॉटल के दूध वाले बच्चे क्वाशियारकर या मरास्मस जैसे प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन के पीड़ित हो सकते हैं। इसके अलावा बॉटल के दूध में कहीं महंगा भी होगा, क्योंकि दूध हो तो दूध को ख़रीदना पड़ेगा या लैक्टोजन की दूध हो तो वो डिब्बे का जो दूध है वो बहुत महंगा होगा। तो इस तरह से कहीं लाभ नहीं है बॉटल की दूध से। विशिष्ट प्रतिकूल परिस्थितियों में स्तनपान संबंधी निर्देश। यदि माँ को निप्पल, जिसे चूचक हम कहते हैं, उसमें कोई इन्फेक्शन हो या सोर निप्पल जो कहते हैं वो समस्या हो, या माँ को कोई तरह की कैंसर हो जिसके कारण वो दवाइयाँ ले रही हों, यदि मानसिक रोग संबंधी दवाइयाँ ले रही हों या अन्य कोई गंभीर बीमारी हो तो शिशु को स्तनपान नहीं करवाना चाहिए। लेकिन अगर माँ को हल्का बुखार या सर्दी, खांसी या अतिसार जैसे छोटे-छोटे बीमारी हो तो भी माँ स्तनपान करवाते रहना चाहिए। शिशु को अगर कोई बीमारी हो, जैसे शिशु को अतिसार या शिशु को पीलिया या कोई अन्य बीमारी हो तो स्तनपान करवाना ही चाहिए, उन्हें नहीं रोकना चाहिए। स्तनपान करवाते रहें तो इसी के थ्रू उन्हें कई तरह के पोषक तत्व मिलेगा, जिसके कारण उनका जो रोग है, शिशु के जो रोग है वो जल्द से जल्द ठीक होगी। शिशु को स्तनपान के साथ-साथ संपूरक आहार देना चाहिए, जैसे कि स्तनपान जन्म से छः महीने तक देनी चाहिए। इसके बाद तरल पदार्थ शुरू करनी चाहिए स्तनपान के साथ-साथ। स्तनपान दे दिया दो बार और बीच में कोई तरल पदार्थ जैसे कि चावल की मांड या दाल के पानी वगैरह या फल की रस भी दे सकते हैं थोड़ी सी मात्रा में। जैसे जैसे शिशु बढ़ता रहेगा उसी के अकॉर्डिंग हम धीरे धीरे अर्धठोस आहार भी स्तनपान के साथ आरंभ करनी चाहिए।
और शिशु को दो साल तक स्तनपान कंटिन्यू रखनी चाहिए। इसी बीच में तरल पदार्थ और अर्धठोस आहार शुरू करनी चाहिए, जिसे हम कहेंगे कॉम्प्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री फीडिंग। अर्धठोस आहार में जैसे कि मैश्ड केला केला को मसल के या आलू को उबालकर उसे भी मसल कर हमें दिन में एक या दो बार देनी चाहिए। अर्धठोस आहार के साथ साथ स्तनपान भी कंटिन्यू करनी चाहिए। ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण तथ्य। कई लोग सोचते हैं कि स्तन की आकार अगर छोटा हो तो कम दूध आएंगे और स्तन की आकार अगर बड़ा हो तो काफ़ी दूध आते हैं। ये ऐसा नहीं है। स्तनों के आकार पर उसके दूध का उत्पादन निर्भर नहीं करता। स्तनों को शिशु जितना अधिक चूसता है, दूध का उत्पादन उतनी ही अधिक होती है। एक बार एक साइड की स्तन देनी चाहिए और अगली बार दूसरी साइड की स्तन देनी चाहिए ताकि दोनों स्तनों का उपयोग प्रॉपरली कर सकें। और रात्रि काल में शिशु को स्तनपान के लिए प्रोत्साहित करनी चाहिए। जिस समय में शिशु सोता है उसी समय में माँ को सोनी चाहिए और जिस समय में शिशु जगता है उस समय में माँ को जगना चाहिए। अधिकतर बच्चे या शिशु रात के समय जगते रहते हैं और एक्टिवली वो स्तनपान करते हैं, तो उस समय माँ को जग कर हर दो या ढाई घंटे में रात्रि काल में भी उन्हें स्तनपान करवाना चाहिए। इसके अलावा शिशु को माँ की, माँ का सामीप्य दे, त्वचा से त्वचा का संपर्क कराएं। स्तनपान के पूर्व शिशुओं को कदापि बोतल का दूध ना दे। कहीं माँ ऐसे होते हैं कि वह समझते हैं कि उनकी दूध सफिशिएंट नहीं हो रहा है, तो वो बीच में बॉटल के दूध इंट्रोड्यूस कर देते हैं। आप लोगों को ये जानना है कि माँ के दूध ही देने से अगर शिशु टाइम से अपना वज़न बढ़ रहा है और दूध देने के उपरांत ही वो पेशाब पास कर रहा है, तो समझ लीजिए कि आपका दूध काफ़ी है। आपका दूध आने के बाद भी अगर बॉटल के दूध पिलाएं तो वो निपल कन्फ्यूजन हो जाएगा शिशु, क्योंकि माँ का स्तन का जो चूचक का जो सॉफ्टनेस अलग होती है और बॉटल की जो निपल होती है वो उसका सॉफ्टनेस अलग होता है। इसको देखकर अगर बॉटल को पीना लगेगा तो वो स्तनपान ठीक से नहीं कर सकता है। इसीलिए आप सभी को मेरा ये निवेदन है कि आप सब अपनी माँ, जो कम्युनिटी में जो माँ है उनको समझाइए कि स्तनपान के बीच में बॉटल का दूध कदापि ना करें। स्वास्थ्य कार्यकर्ता द्वारा स्तनपान की महत्ता को बताने के लिए गर्भवती महिलाओं को सलाह देना अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर किसी भी कारण से माँ का दूध नहीं, भरपूर मात्रा में नहीं आ रहा हो, शिशु का वज़न जितना बढ़ना चाहिए उसके अकॉर्डिंग अगर नहीं बढ़ रहा हो, आप डॉक्टर से संपर्क करिए, फिर आप बॉटल की दूध शुरू करिए। अगर आप बॉटल के दूध पिलाने का हो तो गाय दूध बेहतर रहेगा। पहले के दो महीने के शिशु को गाय के दूध पिलाना हो तो उसमें समान मात्रा से जल मिलाकर अच्छा सा उबाल कर पिलानी चाहिए। दो महीने के पश्चात अगर गाय का दूध दो तो बिना कोई मिलावट आपको देनी चाहिए दूध। जब भी आप बॉटल के दूध देते हैं तो ये ध्यान में रखिए कि बॉटल की क्लीन एंड हाइजीन रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि संक्रामक रोग सारे ये बॉटल को ठीक से ना धोने से, ना उबालने से ही होता है। और शुरुआत के दिनों में, जन्म के शुरुआत के दिनों में शिशु के कई तरह के वाइटल ऑर्गन्स जैसे कि ब्रेन, लीवर, स्टमक, सारे ऑर्गन्स की बड़ा होते हैं। तो इस समय में पोषक तत्व के महत्व बहुत इम्पोर्टेंट है। शिशु को समुचित ढंग से माँ का दूध प्राप्त होने के संकेत। कई तरह के माँ को ये डाउट होता है कि मैं दूध तो दे रही हूँ, परंतु मुझे ये नहीं पता चल रहा है कि शिशु को भरपूर मात्रा में मिल रहा है कि नहीं। तो आप लोग हर माता को ये समझाइए कि शिशु को, शिशु का अगर बार-बार रोना है तो ये समझना चाहिए कि माँ का दूध नहीं भरपूर मात्रा में मिल रहा है। विकास में बाधित होना, शिशु का बार में वृद्धि ना होना, खड़ा, सूखा तथा हरे रंग का मल होना और बार-बार अल्प मात्रा में मल का त्याग करना, यह सारे लक्षण जो है शिशु को भरपूर मात्रा में पोषक तत्व ना मिलने का। तो इस तरह से अगर शिशु को लक्षण मिलते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर को संपर्क करें।
शिशु को स्तनपान कराने की सही टेक्निक। कई तरह के माँ, स्पेशली जो पहली बार माँ बनती हैं, पहला बच्चा को माँ बनती हैं, तो उन्हें कई तरह के टेक्निक नहीं पता चलता है, तो हमें ये हर माँ को सिखाना चाहिए। माँ शिशु को अपने हाथों में इस प्रकार पकड़े कि शिशु का चेहरा स्तन के सक्षम रहे, समक्ष रहे और उसका पेट माँ के सामने हो। शिशु का संपूर्ण शरीर स्तन की ओर होनी चाहिए। सुनिश्चित करें कि माँ संपूर्ण स्तन को पकड़कर शिशु को दूध पिलाए, ना कि मात्र निप्पल उपलब्ध कराए। निप्पल के साथ साथ एरियोला भी शिशु के मुंह तक जाना चाहिए ताकि वो अच्छा सा चूस कर सके। माँ अपने निप्पल से बच्चे को गाल या होठों का स्पर्श कराए ताकि रूटिंग रिफ्लेक्स उद्दीप्त हो। कई तरह के रिफ्लेक्सेस जैसे rooting reflex, sucking reflex, swallowing reflex ये जन्म से ही शिशु में होते हैं। इन रिफ्लेक्सेस को हमें उद्दीप्त करवाना चाहिए। रूटिंग रिफ्लेक्स उद्दीप्त होते ही शिशु निपल और एरियोला को पकड़ लेगा और धीरे-धीरे चूसता रहे, उसे हम कहते हैं सकिंग रिफ्लेक्स। जैसे ही चूसते हैं तो दूध शिशु के मुंह में आते हैं, मुंह भरते ही वो स्वैलो करता है, इसे कहते हैं स्वैलोइंग रिफ्लेक्स। ये तीन रिफ्लेक्स लो बर्थ वेट बच्चों में, जो कम भार से जन्म लिए बच्चों में ये न, इतना अच्छा सा नहीं रहते हैं, लेकिन जो फुल टर्म बेबीज़ हैं उनमें यह अच्छी तरह से दिखाई देते हैं। तो low term low birth weight बच्चों में जो rooting reflex, sucking reflex, swallowing reflex ठीक से नहीं उद्दीप्त होते हैं, उनमें हम कटोरी और चम्मच से ऐसा ही पकड़े जैसे हम स्तनपान करवाते हैं, उसी तरह धीरे-धीरे पिलाना चाहिए। यह पिक्चर आप देखिए, इसमें टेक्निक दिखाया गया है कि माँ अपने स्तन को किस तरह से पकड़कर स्टेप वाइज शिशु के मुंह तक ले जाए और शिशु किस तरह से पकड़कर उसे चूसे। कई तरह के पोजीशंस भी होते हैं जो हम स्तनपान करवाने के समय कर सकते हैं। हर समय बैठ के ही देना चाहिए ये तो है, परंतु रात के समय कभी-कभार लेट कर भी देने का होता है। तो हम लेटने की पोजीशन में किस तरह से बच्चे को पकड़कर हम दूध पिलाएं ताकि उसे कोई श्वास संबंधित रोग ना हो जाए। अधिकतर लेटकर पिलाने से, फ्लैट लेटकर पिलाने से दूध जो है कुछ मात्रा श्वास नली में भी जाता है और कान के तरफ भी आते हैं। इसीलिए इस पिक्चरों को देखिए और जानिए कि किस तरह से हम शिशु को पकड़े और किस तरह से हम उसे स्तनपान कराएं। ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण तथ्य, स्तनों के आकार पर उसके दूध का उत्पादन निर्भर नहीं करता। स्तनों को शिशु जितना अधिक चूसता है, दूध का उत्पादन उतना ही अधिक होता है। रात्रिकाल में शिशु को स्तनपान के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। शिशु को माँ का समीप दे, त्वचा से त्वचा का संपर्क कराए। स्तनपान के पूर्व शिशुओं को कदापि बोतल का दूध ना दे। जन्म के तत्काल पश्चात शिशु को स्तनपान प्रारंभ कराएं। स्वास्थ्य कार्यकर्ता द्वारा स्तनपान की महत्ता को बताने के लिए गर्भवती महिलाओं को सलाह देना अत्यंत महत्वपूर्ण है। कई बार देखने को मिलता है कि गर्भवती के समय उन्हें कोई काउंसलिंग नहीं मिलने के कारण प्रसव होने के तुरंत उन्हें किस तरह से करना चाहिए ये नहीं पता चलता है और प्रसव की पीड़ा से ही वह व्यस्त होने के कारण स्तनपान करवाने में इतना सक्षम नहीं होते हैं महिलाएं। इसीलिए गर्भवती से ही स्तनपान की एजुकेशन अवेयरनेस देना बहुत इम्पॉर्टेंट है। स्तन को चूसने की त्रुटिपूर्ण स्थिति से निप्पल सूज सकता है, स्वेलिंग हो सकती है निप्पल को। शिशु दूध पीने से इनकार कर सकता है, पर्याप्त दूध प्राप्त न होने की संभावना हो सकती है तथा इससे स्तन रक्त संकुलन की समस्या भी आ सकती है। माँ को यह ध्यान दिलाने की आवश्यकता है कि प्रत्येक बार शिशु को अलग-अलग स्तन से दुग्धपान कराए ताकि दोनों ही स्तनों से अधिकाधिक मात्रा में दूध प्राप्त हो सके। पर्याप्त स्तनपान कराए जाने के संकेत। पर्याप्त स्तनपान के बाद शिशु गहरी नींद में सो जाता है। अगर आपका शिशु स्तनपान के बाद गहरी नींद से सो गया तो समझ लीजिए कि वो पेट भर पी लिया है। शिशु को सामान्य मल भी होता है, क्योंकि शिशु का जो पेट बहुत छोटा साइज़ में होता है। जैसे ही वो दूध पीते हैं तो प्रेशर के कारण नीचे से मल होता है। शिशु दिन में कम से कम छः या अधिक बार मूत्र त्याग करता है। हर बार जब भी शिशु दूध पीता है तो मूत्र भी त्याग करता है। शिशु के बार में निरंतर वृद्धि होती है। अगर ये लक्षण मिलते हैं तो आप समझ लीजिए कि शिशु को जो स्तन से जो पान है प्रॉपर मिल रहा है। स्तनपान संबंधी आम समस्याएँ एवं उनका निवारण। कई तरह के स्तन के रिलेटेड समस्याएँ आते हैं, जैसे कि अतिपूरन, जिसको हम कहते हैं ब्रेस्ट एंगॉर्गमेंट, चूचक की शोथ, सोर निपल्स, अवरोध नालिका, जो लैक्टिफेरस डक्ट्स होते हैं ब्रेस्ट के अंतर्गत वो ब्लॉक हो जाते हैं तो ब्लॉक डक्ट, दरकदार चूचक, क्रैक्ड निपल्स। तो इसके एक एक मैं इमेज के द्वारा आपको बताना चाह रही हूँ। आइए हम देखते हैं। ये है अतिपूरन लक्षण या ब्रेस्ट एंगॉर्गमेंट। माँ अगर ठीक से स्तनपान ना कराए तो स्तन जो है इकट्ठा होने लगता है, इसके कारण बड़ा हो जाता है और माँ को इसमें दर्द महसूस होती है। तो तुरंत ही माँ अपने शिशु को अपोजिट प्रेशर दो उंगलियों से देते हुए, प्रेशर कंट्रोल करते हुए शिशु को दूध पिलानी चाहिए। अगर ऑफिस गई माँ ब्रेस्ट एंगॉर्गमेंट होता है तो इसे स्क्वीज़ करके निकालना चाहिए। इसी तरह अगर हम छोड़ देते हैं ब्रेस्ट एंगॉर्गमेंट को तो ये शोथ बढ़कर ज्वर भी उत्पन्न कर सकते हैं। तो इसीलिए हर दो घंटे में या ढाई घंटे में एक स्तन के बाद दूसरी स्तन इस तरह से बदलते हुए शिशु को अगर स्तनपान कराएं तो अतिपूरन वाले लक्षण से बच सकते हैं। इसके अलावा चूचक में शोथ, शिशु को अगर रॉन्ग टेक्निक से हम अगर स्तनपान करवा रहे हैं या पोजीशन सही नहीं बैठकर हम स्तनपान करवाएं तो त्रुटिपूर्ण से ठीक से नहीं चूसने के कारण और निपल सोर हो सकती है या शोथ हो सकती है। एंड शोथ होगा तो इसमें पेन भी होगा। जैसे जैसे शिशु स्तनपान के लिए लेता है तो माँ को पेन महसूस होंगे और इस समय में हम शिशु को स्तनपान नहीं करवाना चाहिए। सोर निप्पल में कभी कभार कोई अलग सीक्रेशंस, मिल्क के अलावा कोई अलग सीक्रेशंस भी आ सकते हैं, इसीलिए एक या दो बार के लिए स्तनपान ना कराएं और सोर निप्पल को डॉक्टर से संपर्क करके जल्द से जल्द ठीक करवा लेना चाहिए। अवरोध नलिका। ब्रेस्ट के अंतर्गत कई तरह के मिल्क डक्ट्स होते हैं और मिल्क डक्ट्स भी त्रुटिपूर्ण शिशु अगर चूज ना चूसने के कारण ही यह होता है। तो कोई ना कोई नली नल ब्लॉक हो जाती है, जिसके कारण वो अवरोध होकर ठीक से दूध उत्पन्न नहीं हो पाती है। इसके अलावा एक और कारण है जो क्रैक्ड निप्पल, निप्पल क्रैक हो जाती है। निप्पल क्रैक होने से उसमें से ही भी कोई अन्य तरल पदार्थ निकलती हैं, जैसे कि खून या कुछ और इन्फेक्शन होने के कारण कुछ और पस भी निकल सकते हैं। तो इनमें भी जब तक ये ठीक ना हो तो दूध नहीं पिलाना चाहिए। एंड ये जो क्रैक निप्पल को हम गर्भावस्था में जब एंटीनेटल केयर के लिए डॉक्टर के पास आते हैं तभी से हम हमें ये देखना है कि कोई क्रैक निप्पल तो नहीं है या निप्पल इन्वर्ट तो नहीं है, इस तरह से हमें देखना चाहिए। एंड ये जो क्रैक निप्पल बार बार सोप से हर बार दूध देने के बाद अगर साबुन से धोते हैं तो भी हो सकती है। तो इसीलिए दिन में एक या दो बार ही साबुन से अपना ब्रेस्ट और निप्पल को धोएं और कुछ ऐसे मक्खन या घी इस पर लगा सकते हैं। तो आपने आज स्तनपान के बारे में जाना है, स्तनपान किस तरह से करनी करवाना चाहिए और कितनी बार करवाना चाहिए, कैसे टेक्निकों अपनाना चाहिए ताकि शिशु का विकास वृद्धि ठीक से हो जाए। और आपने ये भी जाना है कि स्तनपान से क्या एडवांटेजेस हैं और बॉटल के दूध से क्या डिसएडवांटेजेस हैं। एंड यह सारे बातें आपने जो जाना है वह सारे मैं चाहती हूँ कि ये हर एक महिला तक आप पहुँचाए और मातृ एवं शिशु की स्वास्थ्य बनाए रखने में आप सक्षम हो। धन्यवाद।